हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं अभिषेक BHARGAVA, BHARGAVA CLASSES के इस यूट्यूब चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है तर्क शक्ति। तर्क शक्ति जिसको हम रीजनिंग कहते हैं, ठीक है। उसके अंदर हम देखेंगे कि त्रिभुजों की गिनती, जो प्रश्न आते हैं ना त्रिभुजों की गिनती, जैसे कि इस प्रकार का एक ट्रायंगल जो दिया रहता है उसके अंदर एक और ट्रायंगल दिया रहेगा ऐसा, उसके अंदर पूछा जाएगा प्रश्नों के कि इसके अंदर कितने ट्रायंगल दिए गए हैं या इनकी गिनती करके बताइए कि कितने ट्रायंगल है। तो इस टाइप के प्रश्न मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूँ, जिसका शॉर्ट ट्रिक या और आपको अच्छे से समझा सकूं ताकि आप इसको कुछ ही सेकंड में आप बना सको, ताकि आपको ये गिनने विनने की जरूरत ना पड़े इसके अंदर में, कि काउंटिंग नहीं करना पड़े कि एक ये है, दो ये, तीन ये, चार ये, ऐसा काउंटिंग करने की ज्यादा जरूरत ना पड़े, आराम से आप इसको बना ले। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा ताकि आप काउंटिंग जो है आराम से कर सके और सीख सके कि किस टाइप से काउंटिंग जो है की जाती है और इसका मेथड क्या होता है। क्योंकि चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले वही एक बात की अगर अभी तक आप लोगों ने BHARGAVA CLASSES के इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको वीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रहे, ठीक है। और बेल का आइकन जरूर प्रेस करिएगा, इसी से वीडियो को नोटिफिकेशन जो है वो मिलेगा आपको। तो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। देखिए पहला प्रश्न बोला जा रहा है कि निम्न चित्र में कितने त्रिकोण हैं। त्रिकोण मतलब वही त्रिभुज। इसके अंदर मैं आपको बताना है कि कितने त्रिकोण हैं, पांच है, बारह है, नौ है, दस है। अब आप कैसे इसको बताएंगे वो आपको क्या करना है, फाइंड करना है कि कैसे आपको ट्रायंगल जो है आप निकालोगे कि इसके अंदर कितने ट्रायंगल है, त्रिभुज हैं, त्रिभुजों की कितनी संख्या है इसके अंदर में, वो आपको बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन को करने से पहले छोटे-छोटे क्वेश्चन मैं आप लोगों को बता देता हूं। जैसे कि एक ट्रायंगल मैं यहां पर बना के बताता हूं आपको, ये एक छोटा सा ट्रायंगल मैं आपको बना के बताता हूं जिसके अंदर बेस नीचे वाला, यहां से हम क्या करते हैं इसको एक लकीर से ऐसे डिवाइड कर देना। अब आपको बताना है कि इसके अंदर कितने त्रिभुज है। तो आप क्या करोगे, पहले आप गिनोगे एक ये, दो ये, फिर तीन क्या है, ये जो बड़ा वाला है, तो एक दो कितने हो गए, तीन। अब आप इसको शॉर्टकट तरीके से भी कर सकते हो। कैसे शॉर्टकट तरीके से करोगे, जैसे कि यहां पर दिया हुआ है एक ये है, देखिए यहां पर हमने गलती कर दी, एक ये, एक ये और एक बड़ा वाला, ये टोटल मिलाकर कितने हो गए, तीन। अभी हम इसको शॉर्टकट तरीके से कैसे करेंगे, जैसे कि मैंने ये ट्रायंगल बनाया, यहां पर मैं एक लाइन खींचा और मैंने इसको माना एक, ये हो गया दो और बड़ा वाला तीन। इसको कैसे लिखेंगे वो देखिएगा। तो देखिए यहां पर मैं क्या करूंगा, one plus two is equal to कितना हो गया, थ्री। तो ये आपका आंसर आ गया। क्या किया था हमने यहां पर, एक दो और बड़ा वाला तीन गिना था हमने, यहां पर क्या किया, एक और दो किया और इसको क्या कर दिया, one plus two is equal to three, ठीक है। तो इसी प्रकार आपको आगे बढ़ते जाना है, इसी प्रकार आपको आगे बढ़ते जाना है। तो ये वाले क्वेश्चन में भी हम कैसे करेंगे, देखिए अब इसको गिन लीजिए, ये हो गया एक, ये हो गया दो, ये हो गया तीन और ये हो गया चार। मैंने क्या किया, इसको ऐसे ना गिना कि एक एक ये, एक ये, एक ये, एक ये, एक बड़ा वाला, ऐसे नहीं गिना। इसको कैसे गिना, एक ये दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये। तो इस टाइप से आप करोगे तो आपका आंसर जो है जल्दी आएगा। अब इसको क्या करिए, one plus two plus three plus four is equal to जो आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा। तो देखिए दो और एक तीन होता है, तीन और तीन छह होता है, और चार कितना होता है दस। तो आपका सही आंसर कितना हो जाएगा टेन। टेन जो है इसका सही आंसर है, ठीक है। टेन क्या है इसका सही आंसर है। आपको काउंटिंग करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा जब आप इस टाइप से काउंटिंग करोगे तो। क्या किया हमने, एक ये, दो ये, तीन ये, चार ये, मतलब चार ट्रायंगल है। तो इसको कैसे लिखना है, one plus two plus three plus four is equal to जितना जोड़ कर आएगा वो हो जाएगा ट्रायंगल, इसके अंदर में इतने ट्रायंगल है, ठीक। अब इसी में एक और क्वेश्चन मैं आप लोगों को बता देता हूं कि इसमें और किस टाइप से क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। तो देखिए इसके अंदर एक क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे कि एक ट्रायंगल और बना लेते हैं हम यहाँ पर, आपको और आसानी हो जाएगी सर समझने में। ये एक ट्रायंगल बना लिया मैंने, ठीक है। अब मैं ये इसको, चलिए ये वाले बड़े वाले ट्रायंगल देख लेते हैं। अभी हमने क्या किया था कि हमने ये वाला काउंट किया था। अभी इसमें प्रश्न ऐसे पूछ लेगा कि यहां पर एक और जो है बेस दे दिया जाएगा। अब पूछ रहा है कि इसके अंदर में कितने ट्रायंगल है, तो आपने क्या किया, one plus two plus three plus four, ये नीचे से काउंट किया एक दो तीन चार इस बेस से, तो ये एक दो तीन चार किया तो हमारा दस आ गया। अब इस बेस से भी आपको क्या करना है, अगर ऐसा क्वेश्चन आएगा कि यहां पर ऐसा दिया रहेगा, जैसे कि यहां पर मैं बना ही देता हूं, यहां पर एक बेस है, यहां पर इस टाइप से दिया गया है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, एक दो तीन चार तो ये हो गया इस बेस से, ठीक है, और ये वाले बेस से भी आपको एक दो तीन चार गिन लेना है। तो यहां पर आ जाएगा one two plus three plus four is equal to ten, मतलब टेन टेन ट्वेंटी। तो ये वाले जो फिगर है इस टाइप वाले फिगर में कितना हो जाएगा ट्वेंटी, मतलब ये वाला फिगर का आंसर कितना हो जाएगा ट्वेंटी, और जो हमारा प्रश्न था उस वाले फिगर का आंसर कितना हो जाएगा टेन। अब आप बिल्कुल समझ गए होंगे, छोटे से मैंने समझा दिया। और एक फिगर का मैं समझा देता हूं आप लोगों को, थोड़ा यहां पर समझाता हूं खाली जगह पर, ताकि आप लोगों को और अच्छे से समझ में आए। देखिए एक ऐसा टाइप का भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि इस टाइप का एक ट्रायंगल जो है वो दिया हुआ होगा, उसको भी हम बना लेते हैं, जैसे कि यहां पर दिया हुआ है इस टाइप का, ठीक है, वन टू थ्री फोर, चलिए फोर में ही काउंट कर लेते हैं, ठीक है, ज्यादा इसको बड़ा नहीं करते। अब यहां पर भी एक क्या दिया हुआ है, इस टाइप का जो बेस दिया हुआ है, यहां पर भी इस टाइप का बेस दिया हुआ है, ठीक है। अब बोल रहा है कि ट्रायंगल की संख्या कितनी है बताइए, त्रिभुजों की संख्या कितनी बताइए। तो सबसे पहले आप इस वाले जो बड़ा बेस है ना, इससे काउंट करोगे तो एक दो तीन और चार, ये तो हो गया। तो आप यहां पर one two plus three plus four तो कर लिया, अब आपका आ गया टेन, ठीक। फिर आप ये दो, ये वाला बेस है ना छोटा वाला, इससे भी काउंट करो तो एक और दो यहां पर है, मतलब वन प्लस टू क्या हो जाएगा यहां पर थ्री। फिर यहां पर एक छोटा सा बेस है, इसमें क्या हो जाएगा वन और टू, तो क्या हो जाएगा one plus two is equal to three, मतलब सिक्सटीन आपका यहां पर आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे इस टाइप के ट्रायंगलों के क्वेश्चन को किस टाइप से किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब यहां पर बोल रहा है कि पी क्यू आर एस में कितने त्रिकोण हैं, तो आपको बताना है सोलह, बारह, दस या आठ। अब इस टाइप का जब भी प्रश्न पूछा जाएगा ना, तो आपको कैसे स्टार्ट करना है वो देखिए। सबसे पहले तो आप गिन लीजिए, काउंटिंग करिए, एक दो तीन चार पांच छह सात और आठ। ऐसा हमने काउंटिंग कर लिया, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ। और इस टाइप का जब भी प्रश्न पूछा जाए आपको सिर्फ क्या करना है, eight into two is equal to sixteen, ये आपका आंसर है। बस इतना ही करना है और आपका सेकंडों में क्या हो गया, आंसर निकल कर आ गया। तो ए आंसर जो है इसके अंदर में बिल्कुल सही है। जैसे कि आप, अब आपको ऐसा पूछा गया, ठीक है, ये और ये, ठीक। अब आपको क्या करना है, काउंट कर लेना है। तो आप काउंट कैसे करोगे, एक, दो, तीन और चार। जब भी यहां पर चार मिला तो आप क्या करेंगे, चार इंटू टू मतलब क्या हो गया आपका आठ। तो यहां पर कितने ट्रायंगल है, आठ। कितने त्रिकोण है यहां पर ये वाले क्वेश्चन के अंदर, तो एट इंटू टू, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, आठ है मतलब एट इंटू टू मतलब सिक्सटीन। अगर चार है तो eight into two, four into two मतलब एट। अगर जितना भी ऐसा आता जाएगा तो वैसे ही आपका आंसर निकलता जाएगा। तो यहां पर कितने हो जाएंगे, सोलह जो है ट्रायंगल हो जाएंगे। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। अब यहां पर पूछ रहा है कि दिए गए आकृति में वर्गों की अधिकतम संख्या क्या है। ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ट्रायंगल के अलावा वर्गों का भी क्वेश्चन पूछा जाता है। और ये बड़ा ही सिंपल सा होता है, आपको इसको गिनने की जरूरत नहीं पड़ती। देखिए आपको क्या गिनना है, रो और कॉलम गिन लेना है। तो देखिए हम इधर से देखते हैं, तो वन टू थ्री जो है रो, वन टू थ्री जो है कॉलम है, ठीक है। तो जब भी बराबर कॉलम होगा तो क्या होता है, एन इंटू एन होता है, एन इंटू एन। जब भी ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है तो क्या होता है, एन इंटू एन होता है। अब इसको सॉल्व कैसे करते हैं, देखिए जब भी आपका बराबर होगा रो और कॉलम, ठीक, तो आप क्या करोगे, एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर, ठीक है, स्क्वायर है, एक square plus two square plus three. जब भी इस टाइप का क्वेश्चन, और इसी टाइप का अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है, इसमें आगे बढ़ाकर भी पूछा जाता है four into four, five into five, तो आपको ऐसे ही करना है। क्या करना है, वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, ठीक। तो वन का स्क्वायर बराबर कितना होता है वन, टू का स्क्वायर बराबर कितना होता है फोर, और थ्री का स्क्वायर बराबर कितना होता है नाइन। तो कितना हो जाएगा नौ चार तेरह और एक चौदह। आप गिनोगे तब भी आपको मिल जाएगा एक दो तीन चार, चार पांच छह, फिर यहां का हो जाएगा सात आठ नौ, फिर आप ऐसे करके एक निकालोगे, ठीक है, फिर ऐसे करके एक निकालोगे ऐसे, फिर यहां नीचे से ऐसे करके निकालोगे, फिर इधर नीचे से ऐसे करके निकालोगे, तो आपका जो आंसर कितना आ जाएगा फोर्टीन। तो इसका आंसर कितना हो गया फोर्टीन। एन इंटू एन आपको याद रखना है, रो और कॉलम बराबर है। ऐसे ही प्रश्न जो है अक्सर पूछे जाते हैं। आपको क्या करना है, स्क्वायर निकालना है, एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर। अगर फोर होता तो फोर का स्क्वायर, फाइव होता तो फाइव का स्क्वायर, जितने का स्क्वायर दिया रहेगा उतने का स्क्वायर से आप इसको ऐसे ही करके निकालते चलोगे, तो आपका ये आंसर जो है निकल कर आ जाएगा थ्री इंटू थ्री वाले में, यानी एन इंटू एन वाले में, तो आपका ये आंसर बनकर आ जाएगा। शॉर्टकट है एकदम, बिल्कुल आसानी से आप इसको कर सकते हो। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्रायंगल से। देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, खास करके इसी टाइप के ही क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इसको समझाने से पहले मैं आपको एक छोटा छोटा चीज समझा देता हूं। जैसे कि मैं आपको पहला चीज समझाता हूं, जैसे कि एक ये जो है ट्रायंगल है, ठीक है, इसके अंदर मैं क्या करता हूं, एक ट्रायंगल बना देता हूं। अब आपको कैलकुलेट करना है कि इसके अंदर कितने ट्रायंगल हैं, तो आप कैसे कैलकुलेट करोगे, देखेंगे हम यहां पर ये एक है, ये दो है, ये तीन है, ये चार है, और एक जो बड़ा वाला ट्रायंगल है वो है पांच, मतलब इसके अंदर में कितने ट्रायंगल आ गए, पांच। ठीक है, देखिए काउंट करेंगे, कैसे करेंगे काउंट, एक ये है, दो ये है, तीन ये है, चार ये है, और बड़ा वाला जो मिलाकर कितने हो गए, पांच। मतलब एक ट्रायंगल के अंदर में अगर एक ट्रायंगल होता है तो टोटल कितना होता है, पांच, बड़े वाले को मिलाकर, मतलब अंदर कितने हैं, चार। तो आप इसको इस प्रकार भी लिख सकते हैं ना, one plus four is equal to कितना हो गया, फाइव। आप इस प्रकार लिख सकते हो one plus four is equal to five. एक ट्रायंगल के अंदर अगर एक ट्रायंगल है तो फोर काउंट होता है, एक ट्रायंगल के अंदर एक ट्रायंगल है तो फोर काउंट होता है। इसका मतलब है कि ये वाला जो ट्रायंगल है, जैसे कि ये एक छोटा ट्रायंगल, इसके अंदर में एक और ट्रायंगल और इसके अंदर में एक और ट्रायंगल, तो आपको अब, अब, अब इसको गिनने की जरूरत है क्या, नहीं है। कैसे नहीं है मैं आपको बताता हूं। आप, आप ये वाला जो छोटा ट्रायंगल है इसको छोड़ दीजिए, बड़ा ये बड़ा वाला और एक अंदर वाला, जिस ये वाला, ये कितने थे, वन प्लस फोर थे, प्लस एक और ट्रायंगल आ जाएगा तो कितना हो जाएगा, फोर, मतलब चार चार आठ और एक नौ। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, नाइन ट्रायंगल। अब आप समझ गए, एक के अंदर एक ट्रायंगल तो वन प्लस फोर, उसके अंदर एक और ट्रायंगल तो प्लस और फोर, क्योंकि बड़ा वाला तो एक ही होगा, ठीक। तो इस प्रकार आपको काउंटिंग करना है, ठीक, इस प्रकार से आप इसको समझ सकते हो, ठीक है। अब देखिए ये वाला जो क्वेश्चन है इसके अंदर मैं जो पूछ रहा हूं, और यही अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसको कैसे करना है, देखिए इसको करने का एक मैं आपको एक तरीका बता देता हूं। पहली बात तो एक चीज समझ लीजिए जिसको आप चाहे तो रट सकते हैं, मैं आपको उसको सब कुछ बता दूंगा अभी, लेकिन चाहे तो आप रट सकते हैं। रटने वाली क्या चीज है इसके अंदर वो बताता हूं। अगर चार है, चार ट्रायंगल है तो उसका आंसर होता है 27, अगर पांच है तो उसका आंसर होता है 48, गिनने की भी जरूरत नहीं है। अगर तीन है तो उसका होता है, जैसे मैंने तीन वाला तो आपको बताया है, अभी नहीं बताया, तेरह होता है, तेरह, सत्ताईस और अड़तालीस। अगर आपको नहीं समझ में आता या याद नहीं होता कि चार, चार ट्रायंगल है तो सत्ताईस, पांच ट्रायंगल है तो अड़तालीस और तीन ट्रायंगल है तो तेरह, अगर ये याद नहीं होता तो आपको मैं यहां पर बताता हूं, देखिए कैसे याद करना है। देखिए ये एक, ये दो, ये तीन और ये चार, ऐसे आप अगर आप काउंट कर लेते हो, देखो यहां समझ में नहीं आया कि चार बराबर सत्ताईस, पांच बराबर अड़तालीस या तीन बराबर तेरह, तो यहां से आप काउंट करिए एक दो तीन चार, ठीक है, चार बराबर कितना होता है, सीधा सीधा आंसर कितना हो जाएगा 27। अब ये 27 आया कहां से, अब आप यहां तो गिनने नहीं बैठोगे कि आप एक एक दो तीन ऐसे चार पांच छह सात आठ नौ दस, फिर ऐसे तो बहुत कंफ्यूजन हो जाएगा, एग्जाम भी आपका निकल जाएगा, तो गिनते बैठ जाओगे, ठीक है। तो अगर ये आप रट लेते हो कि चार बराबर कितना होता है सत्ताईस, आया कहां से वो भी मैं आपको बता दूंगा अभी कि कैसे आता है सत्ताईस, ठीक है। लेकिन आपको क्या करना है, रट लेना। अगर इसके अलावा यहां पर क्या होता, ये ऐसे और निकल कर आता इधर, और यहाँ हो जाता पाँच। गिनो आप, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच हो जाता तो कितना हो जाता ये? फोर्टी एट हो जाता, ठीक है। अगर ये यहाँ से यहीं तक रहता, कहाँ तक? इस वाले तक रहता, यानी कि तीन तक रहता, इसके ऊपर। तो तीन वाले में कितना था? तीन वाले में हमेशा आता है तेरह, ठीक है। इस प्रकार आंसर जो है इसका निकल कर आता है। अब मैंने जो चार वाला जो आपको कराया, यही अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, चार या पाँच या तीन, तीनों में से कोई एक आपके क्वेश्चन में अक्सर पूछा जाएगा। आप, आप कोई सा भी पेपर उठा के देख लो, व्यापम का, पीएससी का, या कोई सा भी जिसमें रीजनिंग पूछा गया, वहाँ पर एक ट्रायंगल का क्वेश्चन जरूर पूछा गया है, ठीक है। और भी अलग-अलग ट्रायंगल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन ये वाला ट्रायंगल का क्वेश्चन जरूर पूछा गया है। अब देखिए, मैं इसको आपको बताता हूं कि ये चार वाले ट्रायंगल में ये 27 कैसे हुआ, ठीक है। तो देखिए, चार वाले ट्रायंगल में 27 कैसे हुआ, एक फॉर्मूला आपको याद कर लेना है अगर आपको समझ में नहीं आता, अगर आप नहीं रट सकते कि चार बराबर सत्ताईस और पांच बराबर अड़तालीस और तीन बराबर तेरह, तो देखिए कैसे फॉर्मूला है। तो n, n plus two, two n plus one upon में एट। अब इसके अंदर मैं डाल दूंगा चार वाले को। अब आपको तो काउंटिंग तो करना ही पड़ेगा, यहां तक अगर आपने काउंट कर लिया चार है, अब इसके अंदर में आपको आंसर निकालना है एग्जैक्ट। तो क्या करिए, एन की जगह में कितना रख दोगे आप, चार, फिर यहां पर क्या हो जाएगा फोर प्लस टू, फिर यहां क्या हो जाएगा two into four plus one और नीचे में क्या हो जाएगा एट, ठीक है। ये आपको कोई नहीं बताएगा, सिर्फ आपको रटा दिया जाएगा कि चार बराबर सत्ताईस होता है, पांच बराबर अड़तालीस होता है और तीन बराबर तेरह होता है, लेकिन मैं आपको निकाल कर बता रहा हूं, ठीक है, कि कैसे निकलेगा। तो यहां पर हो गया मेरा चार और इंटू में कितना हो जाएगा चार और दो छह। अब यहां एक और इंटू हो जाएगा, अब इसको कैलकुलेट कर लो, चार दूनी आठ और एक कितना हो गया नौ, ठीक है, चार दूनी आठ और एक नौ हो गया, ठीक। तो आपने इसको यहां पर नौ कर लिया और यहां पर क्या हो जाएगा नीचे आठ, तो चार एकम चार और चार दूनी आठ, दो एकम दो और दो तिया छह, तो नौ तिया कितना हो गया सत्ताईस। देखिए मैंने आपको यहां पर निकाल कर भी बता दिया कि सत्ताईस कैसे आता है। अब आप इसके अंदर में पांच डालोगे तो पांच का निकल जाएगा, तीन डालोगे तीन का निकल जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अगर आपको इसके अंदर कितना आंसर आ जाएगा हमारा सत्ताईस, क्योंकि ये कितने वाला है एक दो तीन चार। अगर आपको ये वाला जो है समझना है, देखिए ये एक ट्रायंगल के अंदर एक ट्रायंगल मतलब कितना होता है वन प्लस फोर, एक ट्रायंगल के एक ट्रायंगल कितना होता है one plus four plus four, चार होगा तो कितना हो जाएगा और एक प्लस आ जाएगा। अगर इसके अंदर तीन ट्रायंगल होता है, जैसे इसके अंदर दो ट्रायंगल है, तीन वाले में कितना आता है तेरह, क्या हो जाएगा यहाँ पर एक चार और आ जाएगा तो चार तीन बारह और एक कितना हो जाएगा तेरह, तीन ट्रायंगल वाले में। फिर चार ट्रायंगल वाले में आपको वैसे ही उसी प्रकार आपको ट्रायंगल कैलकुलेट करना पड़ेगा, तो वो ज्यादा बड़ा हो जाएगा, छोटा रहेगा तो आप ऐसे निकाल सकते हो, बड़ा रहेगा तो आप इसको याद कर सकते हो, चार बराबर सत्ताईस, पांच बराबर अड़तालीस और तीन बराबर तेरह, ठीक है। और नहीं समझ में आता तो आप ये वाला फॉर्मूला पुटअप कर लोगे तो भी आपका आंसर जो है सत्ताईस निकल कर आ जाएगा। तो इस टाइप से आपको प्रश्नों को क्या करना है, बनाना है, ठीक है। तो इसके जितने भी प्रश्न है वो इसी टाइप के खास करके पूछे जाते हैं, तो आपको इस टाइप से बनाना है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। और आपको किस टाइप के और भी वीडियो चाहिए वो भी आप क्या करिएगा, कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, जय भारत।